Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं उन महिला सैनिकों के बारे में जिनको मैटरनिटी चाइल्ड केयर लीव की परमिशन रक्षा मंत्रालय ने दी है। भारतीय सेना में कार्यरत महिला सैनिकों, सेलर्स और एयर वॉरियर्स को भी अब Maternity Leave और चाइल्ड केयर लीव मिलेगी। रक्षा मंत्रालय ने इस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इसमें महिला agniveer भी शामिल है। अभी तक सेना में केवल हायर रैंक वुमेन ऑफिसर्स को ही मातृत्व, बच्चे की देखभाल और चाइल्ड अडॉप्शन के लिए छुट्टियाँ दी जाती थी। रक्षा मंत्रालय के अनुसार सशस्त्र बलों में महिला सैनिकों, नाविकों और वायु योद्धाओं के लिए उनके अधिकारी समकक्षों के समान मातृत्व, बाल देखभाल और बच्चे को गोद लेने पर चाइल्ड केयर लीव दी जाएगी। नियम जारी होने के साथ ही सेना में सभी महिलाओं को, चाहे वे अधिकारी हो या किसी अन्य रैंक की, ऐसी छुट्टियाँ देना समान रूप से लागू होगा। इससे महिला सैनिक पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को बैलेंस कर पाएँगी। रक्षा मंत्रालय ने अपने बयान में ये भी कहा कि ये फैसला सेना में सभी महिलाओं की भागीदारी के अनुरूप है, फिर चाहे उनकी रैंक कुछ भी हो। नियमों के विस्तार से सेना में पोस्टेड महिलाओं को परिवार और सामाजिक मुद्दों से डील करने में काफी मदद मिलेगी। साथ ही इससे सेना में महिलाओं की वर्किंग कंडीशन में भी सुधार होगा। वे अपने पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को बैलेंस कर पाएँगी। भारतीय सेना के सैन्य पुलिस कोर में सैनिकों के रूप में महिलाओं की भर्ती साल 2019 में शुरू हुई। वहीं agniveer योजना की शुरुआत के बाद महिलाओं की कोर ऑफ मिलिट्री पुलिस में भर्ती की जा रही है। इंडियन नेवी में भी agniveer योजना के तहत महिला सेलर्स की भी भर्ती शुरू की गई है। रक्षा मंत्रालय के इस फैसले से सभी को इसका लाभ मिलेगा। अगर बात करें भारतीय सेना में सेवारत महिलाओं की कुल संख्या के बारे में, तो अधिकारी के रूप में जिनमें army medical corps, dental corps, military nursing service officer शामिल है, उनकी संख्या छह हजार नौ सौ तिरानवे है। इसके अतिरिक्त अन्य रैंक होल्डर लगभग सौ है, तो इनकी कुल संख्या सात हजार तिरानवे है। ये डाटा मार्च 2023 तक का है। अगर Maternity Leave की संख्या की बात की जाए तो फिलहाल महिला अधिकारियों को 180 दिनों की Maternity Leave मिलती है। महिला अधिकारी को दो बच्चों के लिए पूरे वेतन के साथ 180 दिन की लीव मिलती है। महिला अधिकारियों को सर्विस के दौरान 360 दिनों की छुट्टी दी जाती है। इसके अलावा एक साल से कम उम्र के बच्चे को गोद लेने की तारीख के बाद 180 दिनों की छुट्टी मिलती है। अब हम बात करेंगे महिला सैनिकों से जुड़ी उन उपलब्धियों के बारे में जो भारतीय इतिहास में पहली बार थी। 2015 में पहली बार आर्मी, वायुसेना और नेवी में शामिल महिलाओं ने परेड किया।
2019 में आर्मी डेयर डेविल्स टीम की captain Shikha Surabhi bike stunt करने वाली पहली महिला अधिकारी बनी। 2020 में कैप्टन तानिया शेरगिल पुरुषों की टुकड़ी का नेतृत्व करने वाली पहली महिला अधिकारी बनी। 2021 में फ्लाइट लेफ्टिनेंट भावना कंठ परेड में हिस्सा लेने वाली पहली महिला फाइटर पायलट बनी। 2021 में पहली बार किसी महिला अधिकारी कैप्टन शिवा चौहान को दुनिया के सबसे ऊंचे और ठंडे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में तैनात किया गया। 2023 में पहली बार नौसेना की टुकड़ी के 144 सेलर्स का नेतृत्व लेफ्टिनेंट कमांडर दिशा अमृत ने किया। 2023 में पहली बार सेना की आर्टिलरी रेजिमेंट में पांच महिलाएं शामिल हुई। इन्हें पाकिस्तान और चीन के बॉर्डर पर तैनात किया गया है। अब हम बात करेंगे महिला अधिकारियों के प्रमोशन से जुड़े फैसले के बारे में। सुप्रीम कोर्ट ने 3 नवंबर को सेना और सरकार को 30 महिला अधिकारियों के प्रमोशन के लिए 15 दिन का सिलेक्शन बोर्ड बनाने का आदेश दिया है। 15 दिन में सिलेक्शन बोर्ड बनाने का आदेश दिया है। अदालत ने यह भी स्पष्ट किया है कि जिन महिला अधिकारियों को पहले ही कर्नल के रूप में प्रमोट किया जा चुका है उन पर कोई असर नहीं पड़ेगा, ना ही उनकी वरिष्ठता प्रभावित होगी। इसके साथ ही आज का ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे YouTube चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.